तो अगर आपके पास भी यहाँ पे Redmi Note eleven device है एंड आप लोग वेट कर रहे हो इसमें HyperOS आने का, तो कैसे हो दोस्तों, I hope सब बढ़िया होगे। तो आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि अगर आप लोगों के पास यहाँ पे Redmi Note eleven device है जो कि इंडियन यूजर्स यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जिसमें ये अभी तक HyperOS का अपडेट यहाँ पे नहीं आया है। यहाँ पे ग्लोबल में अपडेट जा चुका है, पब्लिक रोल आउट हो चुका है, सारे यूजर्स उसको यहाँ पे यूज कर रहे हैं। अब यहाँ पे कुछ यूजर्स रह जाते हैं जिनको अपडेट आ जाता है और फिर चला जाता है। तो ग्लोबल में कुछ ऐसे यूजर्स हैं, लेकिन ग्लोबल में प्रॉपर रोल आउट हो चुका है for Redmi Note eleven HyperOS version, जो कि परफेक्टली आप लोगों को मैंने वीडियो बना के दिया था। एंड आप लोगों ने भी देखा होगा कि Redmi Note eleven की वीडियो मैंने बनाई थी अपने चैनल पे, एंड आप लोगों को याद होगा। जैसे कि हम यहाँ पे यूट्यूब पे ही सर्च करके दिखा देते हैं कि आप लोग यहाँ पे जाना एंड सिंपली आपको कुछ नहीं करना होता, यहाँ पे लिखो Redmi Note eleven, जैसे यहाँ पे लिखोगे Redmi Note eleven आएगा, यहाँ पे Redmi Note twelve आ रहा है, इसको यहाँ पे ले लेते हैं। एंड Redmi Note eleven यहाँ पे लास्ट में जैसे ही मेरा नाम लिखोगे एंड यहाँ पे देखोगे एंड बस आपको HyperOS यहाँ पे डालोगे तो आपको देखने को मिल जाएंगी कुछ यहाँ पे वीडियोस जो कि मैंने यहाँ पे डाली हैं अपने चैनल पे। एंड यहाँ पे अभी शॉर्ट के सेक्शन में हमने खोला तो सारी शॉर्ट यहाँ पे ओपन होंगी। तो यहाँ पे इस तरीके से जाने के बाद यहाँ पे एक बार इस तरीके से सर्च कर लेते हैं, जो कि आप लोग देखोगे यहाँ पे HyperOS की वीडियो मैंने बनाई थी। यहाँ पे देखो तो HyperOS full review मैंने किया था एंड HyperOS का जो अपडेट था वो यहाँ पे आया था इस वाले डिवाइस में। लेकिन यहाँ पे देखो मैंने उससे पहले भी अपनी यहाँ पे चैनल पर बताया था कि ग्लोबल में कब रोल आउट होगा एंड ऐसा ही हम आज बताने वाले हैं, क्योंकि देखो इंडियन यूजर्स के लिए काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे अलग हो जाती हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देखोगे रोल आउट रोड मैप यहाँ पे स्टार्ट किया गया था, जैसे कि रिलीज आपको देखने को मिल जाता है मार्च देखने को मिल जाता है एंड क्यू टू यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब अगर आप लोग अंदाजा लगाओ तो यहाँ पे इन सारे डिवाइसों के लिए रिलीज हो चुका है। अब यहाँ पे बचता है मार्च, तो मार्च यहाँ पे ऑलमोस्ट एंड, यहाँ पे जितने भी डिवाइस हैं इन सब के लिए रोल आउट हो चुका है। इन इंडिया बीटा फॉर्म में हुआ है, पब्लिक रोल आउट अभी स्टिल टाइम लेगा। तो यहाँ पे हम बीटा टेस्टर की बात कर लेते हैं कि देखो Xiaomi twelve and Redmi Note twelve इन सारे डिवाइसों में रिलीज हो चुका है। अब बात करते हैं क्यू टू में, तो क्यू टू में कौन कौन से डिवाइस हैं, तो देख सकते हो क्यू टू में काफ़ी सारे डिवाइस यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। एंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है Redmi Note eleven series, तो Note eleven series को प्रॉपर मेंशन किया गया है। यहाँ पे कोई पर्सनली डिवाइस नहीं है जिसमें इलेवन ई भी देखने को मिल जाएगा, इलेवन प्रो भी देखने को मिल जाएगा and eleven pro four G भी देखने को मिल जाएगा एंड Redmi Note eleven भी देखने को मिल जाता है। अब क्यू टू यहाँ पे कब स्टार्ट होता है, अगर हम यहाँ पे गूगल करें या क्रोम करते हैं, यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके से गूगल हम करते हैं एंड यहाँ पे लिखते हैं क्यू टू स्टार्ट, यहाँ पे देखते हो तो क्यू टू हम लिखते हैं स्टार्ट यहाँ पे लिखते हैं, तो यहाँ पे देखो आपको सामने आएगा कि यहाँ पे क्यू टू जो अप्रैल वन से स्टार्ट होगा, जो कि आपका चलेगा जून थर्टी तक। तो आपको अप्रैल से ज़्यादा चांसेस है क्यों क्योंकि अपडेट मिलने का, क्योंकि देखो यहाँ पे ट्वेल्व सीरीज़ कंप्लीट हो चुकी है एंड रेडमी सीरीज़ में सिर्फ इलेवन सीरीज़ बचती है जो इसके लिए अपडेट रोल आउट किया जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे जो अपडेट आएगा वो Redmi Note eleven Pro plus five G के लिए आएगा, फिर Redmi Note eleven Pro four G के लिए आएगा एंड लास्ट में Redmi Note eleven device के लिए आएगा। तो डेट अगर कंफर्म आप लोगों को रिमाइंड कर सकते हो तो पंद्रह अप्रैल के पहले आपको यहाँ पे अपडेट नहीं देखने को मिलेगा Redmi Note eleven device में एंड पंद्रह अप्रैल के बाद आपको इस वाले डिवाइस में जो कि यहाँ पे बैकग्राउंड में Note eleven है हमारा, इसमें आपको HyperOS का अपडेट देखने को मिलेगा इन इंडिया, वो भी यहाँ पे मी पायलट टेस्टर के लिए होगा। अभी तक यहाँ पे पूरा रोल आउट नहीं किया जाएगा, स्टार्टिंग में मी पायलट टेस्टर के लिए रोल आउट किया जाता है एंड अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो अपडेट को रोक दिया जाता है स्टेबल वर्जन के लिए, ताकि और डिवाइसों में कोई भी दिक्कत ना आए, जिनके डिवाइस खराब हुए हैं उनके ही डिवाइस खराब हो एंड उस चीज़ को यहाँ पे फिक्स किया जाए। जिसकी आप लोग यहाँ पे देखते हो Xiaomi eleven Ultra, Xiaomi and यहाँ पे Mi eleven X hyper charge, तो इन सबको डिवाइस मिलेगा। फिफ्टीन अप्रैल तक आपको इन सब में अपडेट देखने को मिल जाएगा। एंड इसके बाद जो है आपको यहाँ पे अपडेट देखने को मिल जाएगा, जो कि देख सकते हो Redmi K fifty है, Redmi thirteen C series, Redmi twelve and Redmi eleven prime five G and यहाँ पे देख सकते हो Redmi Note eleven series. तो यहाँ पे फिफ्टीन अप्रैल के बाद आपको इन सब डिवाइस में अपडेट देखने को मिल जाएगा। एंड जो बाद का क्यू टू जो सीरीज बचती है, यानी कि अप्रैल टू जून है, मई एंड जून में क्या होगा, तो मई एंड जून में इन सारे डिवाइसों के लिए जितने भी ये सारे डिवाइस हैं इन सब के लिए पब्लिक रोल आउट किया जाएगा। अभी स्टार्टिंग फर्स्ट वीक मंथ में ही इन सब के लिए बीटा टेस्टर रोल आउट किया जाएगा एंड then उसके बाद सबको स्टेबल वर्जन दिया जाएगा, जो कि प्रॉपरली एक अपडेट रोल आउट होता है, सारे डिवाइस यहाँ सारे यूजर्स उसको यहाँ पे यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर एक बार बीटा अपडेट भी आ गया तो आप लोग उसको भी इंस्टॉल कर सकते हो रीनेम वाली ट्रिक से, बस आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा। तो यही था आज की वीडियो में कि आप लोग काफ़ी सारे कमेंट करते हो कि भाई हमारा बताओ Redmi Note eleven series का बताओ कि कब अपडेट देखने को मिलेगा हमारे डिवाइस में। तो देखो फाइनली जब भी मैंने कोई ऐसी चीज़ या ऐसे वीडियो बनाई है तो वो कभी भी गलत नहीं हुई, जो मैंने बताया भाई उसके आसपास ही आपको अपडेट देखने को मिल जाता है। एंड वन हंड्रेड परसेंट इसमें यहाँ पे इलेवन यानी कि फिफ्टीन अप्रैल के बाद ही अपडेट देखने को मिलेगा Redmi Note eleven series में। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो क्योंकि वन हंड्रेड परसेंट मैं तो वीडियो बनाऊंगा ही एंड आपको बताऊंगा भी आप लोग कैसे जल्दी से अपडेट कर पाओगे, बीटा टेस्टर वाले अपडेट को ही अपने फोन में कैसे जल्दी से इंस्टॉल कर पाओगे। सबसे पहले वीडियो आ जाएगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दो एंड हम मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।